हेलो एवरीवन, आज मैं आपसे sabudana kheer की रेसिपी शेयर करूंगी। तो इसके लिए सबसे पहले ना हम एक वेसल में दूध ले लेंगे। जिस भी बर्तन में आप दूध ले रहे हो ना, उसको पहले थोड़ा सा पानी से गीला कर लीजिए, हल्का सा पानी ऐड कर दीजिए उसमें। यहाँ पे मैंने आधा लीटर दूध लिया है। पानी ऐड करने से क्या होगा कि जो दूध है ना वो बेस के साथ बिल्कुल नहीं चिपकेगा जब आप खीर बनाओगे। तो यहाँ पे गैस टर्न ऑन कर दी मैंने और थोड़ा सा केसर डाला है फ्लेवर के लिए, बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको ऐड करना है तो करिए, अदरवाइज़ आप इसको स्किप भी कर सकते हो। पर इसको ऐड करने से काफ़ी अच्छा फ्लेवर आ जाता है खीर में। तो इसको हम आने देंगे अब बॉइलिंग पॉइंट में। वैसे ये ऑलरेडी बॉइल्ड मिल्क था। ये यहाँ पे हमारा दूध उबल चुका है। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे साबूदाना। साबूदाना मैं ऑलरेडी भिगो के रखा था। दो तीन घंटे के लिए ना इसको भिगो लीजिए अच्छी तरह से, ताकि ये सॉफ्ट सा हो जाए। अगर इसमें थोड़ा एक्स्ट्रा पानी रहता है, थोड़ा ज़्यादा होता है ना, कई बार ज़्यादा पानी पड़ जाता है, तो उसको ड्रेन कर लीजिए। उसके बाद क्या कीजिए, आप जो साबूदाना है ना उसको एक बार फिर से गर्म पानी से धो लीजिए आप अच्छी तरह से। जो एक्स्ट्रा थोड़ा स्टार्च होगा ना वो निकल जाएगा। बेसिकली क्या होता है कि इसमें बहुत सारा स्टार्च होता है तो ये बेस के साथ चिपक जाता है। अब साबूदाना ऐड करने के बाद ना हम इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देंगे। ये ऑलरेडी मैं थोड़े से कट करके रखे हुए थे। आपको फ्राई करके डालने, आप वैसे भी डाल सकते हो, पर अगर एज it is डालोगे तो भी अच्छा टेस्ट आता है। तो इसी टाइम इसको डाल दीजिए ताकि क्या होगी, ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। जैसे जैसे हमारा साबूदाना पकता जाएगा ये भी सॉफ्ट होते जाएंगे। अब हम इसको स्टर करेंगे, बीच बीच में स्टर कर लीजिए और धीरे धीरे ना आप देखोगे सिर्फ डेढ़ दो मिनट के अंदर ना ये ट्रांसपेरेंट होके ऊपर फ्लोट करने लगेंगे। आप देख सकते हो हमारा जो साबूदाना है ना ऊपर फ्लोट होना स्टार्ट हो गया है। अब हम ना इसको छः सात मिनट तक कुक करेंगे ताकि दूध है ना जो हमारा थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए और हमारा साबूदाना भी अच्छी तरह से पक जाए। ये देख सकते हो आप हमारा जो साबूदाना है ना अच्छी तरह से पक चुका है और ये दूध भी काफ़ी गाढ़ा हो चुका है हमारा। ये जो साइड में मलाई है इसको हम स्क्रैच करते जाएंगे और खीर में मिक्स कर देंगे ताकि हमारी जो खीर है ना एकदम से रबड़ीदार खीर बन के रेडी हो जाएगी। इसमें बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है बनने में, आठ दस मिनट के अंदर ये खीर बन के रेडी हो जाती है। ये देख सकते हो आप हमारी खीर एकदम से गाढ़ी हो गई है। इससे ज़्यादा गाढ़ा हम इसको नहीं करेंगे क्योंकि जब ये ठंडी होगी ना ये और भी ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी। अब लास्ट में हम इसमें ऐड कर देंगे शुगर। शुगर में चार बड़े चम्मच लिए हैं, वैसे भी क्वांटिटी के हिसाब से कम ज़्यादा कर लीजिए या अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली। अब हम चीनी को अच्छी तरह से मिक्स होने देंगे ताकि ये अच्छे से डिज़ोल्व हो जाए। अब सिर्फ एक मिनट तक हम इसको कुक करेंगे, ज़्यादा इसको पकाने की ज़रूरत नहीं है। ये देख सकते हो आप डेंसिटी इतनी डेंस रखनी है हमने क्योंकि पता क्या है, ठंडा होके ये और भी ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी। अब गैस को हम टर्न ऑफ कर देंगे और इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। इसके बाद हम इसको सर्व करेंगे। तो अब आप देख सकते हो हमारी जो रबड़ीदार खीर है ना बन के रेडी हो गई है। एकदम से सिंपल, क्विक और इजी सी रेसिपी है। अगर आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए।